Bharat Jodo Yatra का आज चौदहवां दिन है। कांग्रेस सांसद Rahul Gandhi ने पार्टी नेताओं के साथ केरल के कोच्चि से चौदहवें दिन की पदयात्रा की शुरुआत की। हजारों की संख्या में लोग पदयात्रा में शामिल हुए। Rahul Gandhi की यात्रा से फिलहाल बीजेपी की परेशानी बढ़ती जा रही है। वहीं राहुल अपने लक्ष्य को साधने में तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। तो आज का क्या है राहुल का एक्शन प्लान, देखते हैं ये रिपोर्ट। आज कांग्रेस सांसद Rahul Gandhi ने पार्टी नेताओं के साथ कोच्चि से Bharat Jodo Yatra के चौदहवें दिन की शुरुआत की। कोच्चि जिले में मौजूद नेताओं ने सुबह छह बज के पैंतालीस मिनट पर मदवाना से यात्रा शुरू की, जहां से नेता सुबह तेरह किलोमीटर चलकर एडापल्ली तक जाएंगे। गांधी ने ट्वीट किया, आज की प्रेरणादायक शुरुआत महान आध्यात्मिक नेता, दार्शनिक और समाज सुधारक श्री नारायण गुरु को मेरी श्रद्धांजलि अर्पित की, जिनकी समानता की शिक्षा Bharat Jodo Yatra के विचार की कुंजी है। कांग्रेस महासचिव Jairam ramesh ने बताया कि Sachin Pilot आज यात्रा में शामिल हुए हैं। रमेश ने ट्वीट करके लिखा कि Bharat Jodo Yatra के चौदहवें दिन की शुरुआत Rahul Gandhi द्वारा श्री नारायण गुरु को पुष्पांजलि अर्पित करने के साथ हुई। पदयात्रा सुबह छह बज के पैंतालीस मिनट पर मदवाना से शुरू हुई और यात्री सुबह तेरह किलोमीटर पैदल चलकर एडापल्ली तक जाएंगे। Sachin Pilot आज यात्रा में शामिल हुए हैं। कांग्रेस नेता Rahul Gandhi और पार्टी कार्यकर्ता नेता 18 दिनों तक केरल में रहने वाले हैं। कन्याकुमारी से कश्मीर तक का 3750 किलोमीटर का सफर 150 दिनों में पूरा होगा और 12 राज्यों को कवर करेगा। केरल से यात्रा अगले 18 दिनों के लिए राज्य से गुजरेगी। 1 अक्टूबर को यात्रा कर्नाटक पहुंचेगी। ये यात्रा उत्तर की तरफ बढ़ने से पहले 21 दिनों के लिए कर्नाटक में रहेगी। पदयात्रा हर रोज 25 किलोमीटर की दूरी तय कर रही है। इससे पहले सोमवार को कांग्रेस सांसद Rahul Gandhi ने केरल के पुन्नमदा झील में सांप नौका दौड़ प्रदर्शनी में हिस्सा लिया था। Rahul Gandhi को दूसरे लोगों के साथ नाव चलाते हुए देखा गया था। राहुल ने ट्विटर पर लिखा था, जब हम सभी एक साथ पूर्ण सद्भाव में काम करते हैं तो ऐसा कुछ भी नहीं है जिसे हम पूरा नहीं कर सकते। आज की इस यात्रा में राहुल के साथ Sachin Pilot भी उनके सहयात्री बने हैं। तो दिल्ली में कांग्रेस के अध्यक्ष पद चुनाव को लेकर गहमा गहमी तेज हो गई है। आज Ashok Gehlot दिल्ली आ सकते हैं, तो वहीं Rahul Gandhi ने साफ कर दिया है कि वो Bharat Jodo Yatra छोड़कर दिल्ली नहीं आने वाले हैं। इससे साफ है कि वो अध्यक्ष पद के लिए नामांकन भी दाखिल नहीं करेंगे। फिलहाल ये कयास ही लगाए जा रहे हैं। वहीं केसी वेणुगोपाल आज sonia gandhi से दिल्ली में मुलाकात करने वाले हैं, जो कांग्रेस में बड़े बदलाव का संकेत दे रहे हैं। DB live ki report.